उत्तराखन में पांच प्रयागों का बड़ा मात्व है और हिंदू धर्म में इन पांच प्रयागों को प्रवित्री स्थान माना गया है। जियां दोस्तो आज हम पहुंच रहे हैं विश्णू प्रयाग और जानेंगे इनकी कहानी, इतिहाश और मानताओं के बारे में। यहाँ पर रिशी नारद ने भगवान विश्णु की तपस्या की थी और उनकी तपस्या से खुशो कर भगवान विश्णु ने उन्हें इससे इस्थान पर दरसन दिये थी इस घटा की आयत में इस संग्रम से लगबग दो किलोमेटर दूर एक प्राचीन मंदीर बनाया गया है जिसे विश्णु मंदीर के नाम से जाना जाता है दोस्तों विश्णु प्रयाग बद्रिनाज से 35 किलोमेटर पहले गोईन घाट के पास इस्थीत है जो सिमट से 15 किलोमेटर आगे मेरूट के पास एक मंदीर है आपको पहले प्रयाग यानि विश्णु प्रयाग जहां पर विश्णु गंगा और धोली गंगा नदी का शंगम होता है और यहीं से चलियारी है अलकनंदा नदी और अलकनंदा नदी की इस भाग को विश्णु गंगा के नाम से पुकारा जाता है अगर आप जोसी मठ में हैं हरी पर जा रहे तो जोसी मठ मुख्यमार पर यह स्थान पढ़ता है बहुती प्यारा जगह है विश्णु प्रयाग धाम इसको कहा जाता है तब और यहां पर दो नदियों का शंगम होता है अगी इसके बारे महुँ डेटेल जानता है लेते हैं दोस्तों दूसरी तरफ से चली आ रहे है धौली गंगा और दोनों नदियों का संगम में सिस्थान पर हो रहा है विश्णु प्रयाग में मिलने वाली यह दो नदियां अलग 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 गलेसियर से होकर के आती है तो पहले बात करते हैं दोस्तों अलग अनदा नदी के ब किया था और इसके बाद उन्होंने आगे का सब पर यहीं से तैग किया था अलगनदा नदी सतोपत से निकल कर माना गाओं आती है और माना गाओं से यह अलगनदा नदी बदिनाब धाम आती है बदिनाब धाम पहुंचने के लिए आपको अलगनदा नदी पार करनी होती है उ दोस्तों बदिनात धाम से पांडुकेश्वर और गोविंगाट होते वे अलगनदा नदी पहुंचती है विश्णी उप्रयाग जहां पर यह मिलती है धोले गंगा से और अलगनदा नदी भारत की सबसे प्राचिनतम नदियों में से एक है नई प्राचिन गंथों में इस कलने के कारण से इस नदी का नाम पड़ा अलगनदा नदी विश्णू प्रयाग संगम पर आने वाले दूसरी नदी काली गंगा वसंधरा ताल से निकलती है नीती दर्रे से होते विया पहुंचती है रानी नामक गाउं में और रानी गाउं जोसी मट से लगभग 20 क्रूमर पहले है नौली गंगा तपोवन से उतियों आती है विश्णू प्रयाग पर जहां पर यहां अलगनदा नदी से मिल जाती है बरफ यहां पर दिखाए पड़ती है पहारों के उपर यह जो पहार आप देख रहे हैं दिसंबर मिल डिसंबर के बाद यह पूरी तरह से बरफ स दख जाता है यहां पर यहां पर यहां पर यहां मंदीच इस संगम के ऊपर एक चोटे से पाड़ परिस्तित है दोस्तों जोसी मट से बद्दिन अत्वाले मुख्य मार्ग पर बद्दिनाज से लगबख 35 क्रूमेटर पहले रोड के दाहीं तरफ यहां पर यह इस्तान मिलेगा विश्णू प्रयाग संगम का मेंगेट यहां से अप अंदर चब जाते हैं तो यहां पर चुट चूट अब पीड़ और वने से यहां पर देखने को मिलते हैं और यही पर बहुत सारी मंदिर आपको देखने का मौका मिलिगा दोस्तों यहां पर अतिप्राचीन भ गेट के पास ही बना है दोले कंगा अलक नंदा संगम नीचे जाने का रास्ता और इस गेट के पास आप जाएंगे तो यहां पर लगबक 30-40 सिलिया नीचे उतरने का बाद दिखेगा शंगम का सुंदर साद्रिश विष्णू प्राग में दाया और बाया और दो परवत हैं जिने भगवान विष्णू का द्वारपाल के रूप में जाना जाता है दाया परवज्जय और बाया परवत को विजय के नाम से पुकारा जाता है विश्णू प्राग में जय विजय परवत के मानता के समानी बदिनाथ अगर आप जाते तो वहाँ परवतों के मानता भी देखने को मिलती है जी है दोस्तों बदिनाथ धाम पर नर और नरायन नामक दो परवत सिंख्रायन देखने को मिलती है और इनी दोनों परवत सिंख्रा एक अंज बताया है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस यतना ही यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं बिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जय हिंद जय भारत जय विश्ठो प्रैब